अच्छा जी, अभी वो कह रहा है जी डिटेल ऑफ स्टेक होल्डर्स जी, तो वो कह रहा है जी total number of directors for private limited company is less than the required number two. तो ये अभी हमने ऐड नहीं किया तो इस वजह से ऑब्जर्वेशन दे रहा है। तो आपने याद रखना है जैसे ही आप साइन अप करेंगे प्राइवेट लिमिटेड के लिए तो आपने जो दोनों मेंबर हैं, यानी कि ये जो दोनों प्रपोज मेंबर्स होंगे, दोनों का आपने साइन अप कर लेना है स्टार्ट पे। Company Incorporation का प्रोसेस स्टार्ट करने से पहले ही आपने दोनों का साइन अप कर लेना है, ये कंपलसरी है, क्योंकि जैसे ही मैं उनका सी एन आई सी ऐड करूंगा वो खुद ही इंफॉर्मेशन फेच करता जाएगा जो at the time of sign up दी होगी। तो जी मैं ऐड कर रहा हूँ जी। अच्छा, वो पूछ रहा है कि क्या आप ऐड करेंगे, तो जनाब Private Limited Company के केस में दो डायरेक्टर होते हैं और एक चीफ एग्जीक्यूटिव होता है। तो जो चीफ एग्जीक्यूटिव है वो डायरेक्टर्स में से ही कोई हो सकता है। तो मैं इधर सेलेक्ट करूंगा सीईओ, डायरेक्टर एंड सब्सक्राइबर, यानी कि एक एक जो मेरा मेंबर होगा वो सीईओ भी होगा, वो डायरेक्टर भी होगा और सब्सक्राइबर भी होगा, ताकि मुझे सब वो चीफ एग्जीक्यूटिव अलहदा से ऐड ना करना पड़े। तो आप CEO, director and subscriber add करेंगे एक पर्सन को जिसको आपने चीफ एग्जीक्यूटिव बनाना है। चीफ एग्जीक्यूटिव के पास ऑथराइजेशन अथॉरिटी होती है, यूजुअली चीफ एग्जीक्यूटिव ही बिजनेस के डिसीजंस ले रहा होता है। तो आपने एक पर्सन को सीईओ, डायरेक्टर एंड सब्सक्राइबर बना देना है जी। उसके बाद वो कह रहा है do you want to add a Pakistani citizen और फॉरेन नेशनल, तो जी पाकिस्तानी सिटीजन मैं ऐड करूंगा। अच्छा जी, उस पाकिस्तानी सिटीजन के पास क्या है जी, सी एन आई सी है या नाइकोप है, तो सी एन आई सी है जी। और फिर उसके बाद वो कह रहा है कि सी एन आई सी ऐड करें, तो सी एन आई सी आप ऐड करेंगे विदाउट डैशेस जी। तो ये सी एन आई सी ऐड हो गया। उसके बाद आप क्लिक करेंगे सर्च पे, तो जी ये उसने सारी जो आपकी इन्फॉर्मेशन थी जो जब आपने साइन अप किया था तो उसने CEO slash director and subscriber की सारी इन्फॉर्मेशन उसने फेच कर ली है जो आपने at the time of select किया था, ये आपने जो साइन अप किया हुआ था जिस यूज़र का। अच्छा, उसके बाद आपने क्या करना है जी, ये देखें जी नेशनैलिटी मिसिंग आ रही है पर्सनल इन्फॉर्मेशन में, आप पाकिस्तान सेलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद ऑक्यूपेशन आ रहा है जी पहले, और नेचर ऑफ डायरेक्टरशिप, जो जो आपके कॉलम मिसिंग हो गए वो आप फिल करते जाएंगे जी। नेचर ऑफ डायरेक्टरशिप में देखें जी स्टार लगा हुआ है, ये कंपलसरी है, तो आप इसको क्लिक करके आप कर देंगे जी अपॉइंटेड में। उसके बाद आ रहा है जी detail of shares, detail of shares में आ रहा है काइंड ऑफ शेयर्स, तो ये आप करेंगे ऑर्डिनरी। उसके बाद आ रहा है जी class of shares, class of shares भी ड्रॉप डाउन है जी, आप इस पर क्लिक करेंगे और आप कर देंगे जी ऑर्डिनरी। और उसके बाद आ रहा है जी number of shares to be subscribe, तो आपने ये याद रखना है जनाब जो भी आपने पेड अप कैपिटल रखना है, जितने भी शेयर्स वो आपने सब्सक्राइब करने हैं जी। जब आपका company का बैंक अकाउंट खुल जाएगा तो वो आपने जो आपका पेड अप कैपिटल होगा, सपोज आप कहते हैं जी मैं हज़ार शेयर सब्सक्राइब कर लेता हूँ, हर शेयर की वैल्यू है जी दस रुपये, यानी कि एक शेयर होल्डर के पास शेयर्स आ जाएंगे हज़ार और उसकी वैल्यू दस दस रुपये यानी कि दस हज़ार रुपये पेड अप कैपिटल हो जाएगी एक एक शेयर होल्डर की। तो जनाब वो आपने दस हज़ार रुपया बैंक में ऐड करना है। तो मैं इधर नंबर ऑफ शेयर्स इसके कर देता हूँ जी हज़ार। टोटल हमारा ऑथोराइज कैपिटल था एक लाख, लेकिन मैं जो हमारे जो दोनों डायरेक्टर्स हैं वो शेयर सब्सक्राइब कर रहे हैं हज़ार हज़ार, यानी कि बीस हज़ार रुपया हमने दोनों डायरेक्टर्स ने बैंक में जमा करवाना जी। तो ये हज़ार number of shares to be subscribe आ गए जी। उसके बाद जी रेजिडेंशियल एड्रेस आप ऐड करेंगे जी। कंट्री इधर से आप फिर सेलेक्ट कर लें जी पाकिस्तान, ड्रॉप डाउन मेन्यू है जी। आप प्रोविंस ऐड कर लेंगे जी, जो भी आपका प्रोविंस होगा। आप डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट कर लेंगे, ड्रॉप डाउन से भी कर सकते हैं, सर्च भी कर सकते हैं जी। तो उस डिस्ट्रिक्ट में जितनी भी सिटीज़ आ रही होंगी वो आपके पास आ जाएंगे जी। पोस्टल कोड आपका कंपलसरी नहीं है। और उसके बाद दोबारा से आप डायरेक्टर का एड्रेस ऐड करेंगे जी। अच्छा जी, वो उसके बाद कह रहा है जी कि ऐड करें डायरेक्टर का एनटीएन या प्रपोज मेंबर के एनटीएन। तो अगर आपका एनटीएन बना हुआ है तो जनाब आप एनटीएन ऐड कर दें, अगर आप नहीं भी करेंगे तो कोई इशू नहीं है, ऑप्शनल कह रहा है जी। उसके बाद कह रहा है कि additional address information for the purpose of FBR। तो जनाब जैसे ही आप ये इंफॉर्मेशन कंपलसरी इस पर्पज़ के लिए है कि अगर आपका एनटीएन नहीं बना हुआ तो जनाब आपको जैसे ही आपकी company बनेगी company का एनटीएन भी बन जाएगा और जो आप मेंबर्स हैं, जो प्रपोज सब्सक्राइबर्स हैं जी, इनका भी एनटीएन बन जाएगा। तो इधर सिंपली आपने सेलेक्ट कर लेनी है जी, ये सारे जो टेबुलर फॉर्म में ये सारे आपने सेलेक्ट करने हैं। अच्छा जी, प्रॉपर्टी टाइप कह रहा है जी आपकी एड्रेस है वो कौन सी प्रॉपर्टी टाइप है, तो जनाब ये रेजिडेंशियल आ जाएगा। प्रॉपर्टी फॉर्म क्या है जी, घर है, बेंगलो है, के, केबन है, अपार्टमेंट है, जो भी है। तो मैं इधर से हाउस सेलेक्ट कर लेता हूँ जी। उसके बाद कह रहा है जी कि घर का कंप्लीट एड्रेस बता दें जी, हाउस नंबर क्या आ रहा है। तो ये जो कंपलसरी है ये देखें स्टार वाले सारे आपने फिल करने हैं। उसके बाद वो पूछ रहा है जी कॉन्टैक्ट इन्फॉर्मेशन, तो इधर आपने पूरा नंबर लिख देना है जीरो से स्टार्टिंग। अच्छा जी, नंबर ऐड हो गया। उसके बाद आप ऐड कर देंगे मोबाइल सर्विस प्रोवाइडर कौन सा है, मोबलिंक है, फिर आपका जोंग, टेलीनॉर, व्हाटसएवर। तो जी मैं इधर जैज़ सेलेक्ट कर लेता हूँ जी। उसके बाद वो कह रहा है वैलिडेट यूज़र इन्फॉर्मेशन, वैलिडेट पे क्लिक करेंगे, वो कह रहा है जी information is valid, kindly proceed with add and notify. तो आप सबसे ऊपर चले जाएंगे और इधर आप सेलेक्ट करेंगे ऐड एंड नोटिफाई। तो ये ये जी जनाब आपका एक, ये देखें जी सीईओ, डायरेक्टर एंड सब्सक्राइबर, एक इन्फॉर्मेशन ऐड हो गई। अच्छा जी, अब आपको एक और बंदा चाहिए जी, दो डायरेक्टर होने चाहिए ना, दो डायरेक्टर और एक चीफ एग्जीक्यूटिव। तो देखें जी director and chief executive officer एक हो गया। अब एक ही और आप इन्फॉर्मेशन ऐड करेंगे जी।
और सबसे पहले आप इधर देखेंगे जी, ये एरर को बताएगा, वो कह रहा है अटैचमेंट, प्लीज़ ऐड अटैचमेंट्स। तो जनाब इधर आपने सी एन आई सी की फ्रंट एंड बैक ऐड करनी है जी। तो सिंपली मैं ब्राउज पे क्लिक करूँगा और आपने सी एन आई सी की फ्रंट एंड बैक जनाब रख लेनी है। तो फ्रंट एंड बैक आप अपलोड कर देंगे। तो जी ये मैंने फ्रंट ऐड कर दिया और इसके बाद आप सॉरी इधर से आप एडिट भी कर सकते हैं जी। तो ये मैं बैक ऐड कर दूंगा जी। अच्छा जी, ये दोनों आ गए जी। इसके बाद आपने ये देखें जी अपलोड, इस पर क्लिक करेंगे तो ये आपकी अपलोड हो जाएगी। ये थोड़ा सा टाइम लेगी। ये नीचे वाले को भी आपने अपलोड करना है ऐसे जी। ये जी एक फ़ाइल अपलोडेड है जी। जैसे ही दोनों हो जाएंगी तो ये डन का आ जाएगा। दूसरी फाइल भी अपलोड हो गई। तो जी ये एक डायरेक्टर के सी एन आई सी हो चुके हैं जी कंप्लीट। डन पे क्लिक करेंगे, ये देखें जी आपने अपलोड किए और डन पे क्लिक कर दिया, ठीक हो गया जी। ये देखें उसका नंबर ऑफ शेयर्स आ रहे हैं। अच्छा, उसके बाद आपने जाना है फिर एक और, अभी देखो ना CEO director and subscriber add किया, अब हम एक और पर्सन ऐड करेंगे, यानी कि एक और डायरेक्टर एंड सब्सक्राइबर ऐड करेंगे जी। डायरेक्टर एंड सब्सक्राइबर आपने चूज करना है जी, एक सीईओ डायरेक्टर एंड सब्सक्राइबर और एक खाली डायरेक्टर एंड सब्सक्राइबर। अच्छा जी, पाकिस्तानी सिटीज़न है, उसके बाद उसका सी एन आई सी आ जाएगा जी, एंड then इसके बाद हम C N I C number add करेंगे जी। तो जी जो सेकंड वाला है, जो खाली डायरेक्टर है और सब्सक्राइबर है, मैं उसका जनाब C N I C number add करूँगा। तो जब आपने जब भी company स्टार्ट करनी है तो जनाब आपने स्टार्ट पे इनका जो है स्टार्ट पे ही आपने इनका बनाना स्टार्ट कर देना है। दोनों का साइन अप आपने स्टार्ट में ही कर लेना है, ताकि जब आप company बना लें, जब इस प्रोसेस में हो तो ऑटोमेटिकली उनकी डिटेल फेच कर रहा हो। तो ये दोनों साइन अप आपने स्टार्ट में ही कर लेने हैं जी। तो देखिएगा जैसे ही मैं इसकी भी डिटेल ऐड करूंगा तो ऑटोमेटिकली वो सारी उसकी इन्फॉर्मेशन जो है ना वो पहले से ही आ रही होगी। तो काइंडली जो है ना आपने इनको स्टार्ट पे ही साइन अप कर लेना जी। अच्छा जी, फिर मैं सर्च पे क्लिक करूँगा और चूँकि देखिएगा मैंने इनको पहले ही रजिस्टर्ड किया हुआ था तो ये सारी डिटेल इनकी पहले से ही आ रही है। तो कटिंग थिंग्स टू शॉर्ट, तो ये स्टार्ट में ही आपने इनको साइन अप करवा लेना है। अच्छा, जो इन्फॉर्मेशन इन्फॉर्मेशन मिसिंग है वो उसको ऐड कर लें जी। नेशनैलिटी नहीं आ रही, नेशनैलिटी सेलेक्ट कर लें। ऑक्यूपेशन नहीं आ रहा, जो भी ऑक्यूपेशन है, बिजनेस है, लॉयर है, कंसल्टेंट है, जो भी व्हाटसएवर ऐड कर लें। नेचर ऑफ डायरेक्टरशिप जनाब अपॉइंटेड आएगी इधर। Kind of shares, detail of shares में ऑर्डिनरी आ जाएगा। क्लास ऑफ शेयर्स में भी हमारा ऑर्डिनरी है। नंबर ऑफ शेयर्स, अच्छा जी ये भी हज़ार शेयर्स ही ले रहे हैं। मैंने कहा था ना दोनों मेंबर्स हज़ार हज़ार शेयर्स लेंगे और दस दस हज़ार पे बैंक में ऐड करेंगे, क्योंकि पर वैल्यू की शेयर्स थाउजेंड है। अच्छा जी, इधर उसका रेजिडेंशियल एड्रेस आ जाएगा जी। तो ये जी शेयर होल्डर का डिस्ट्रिक्ट आ गया। डिस्ट्रिक्ट आपने सेट कर लिया तो सिटीज़ ऑटोमेटिकली इधर आ रही होंगी जी। पोस्टल कोड की ज़रूरत नहीं है और सिंपली इधर उसका एड्रेस ऐड करते हैं जी।
अच्छा जी, कंप्लीट इन्फॉर्मेशन आ गई जी डायरेक्टर की, और डायरेक्टर की कंप्लीट इन्फॉर्मेशन आ गई। एनटीएन प्रोवाइड करना है कर दें, नहीं करना ना करें, ऑप्शनल है जी। एफबीआर की रजिस्ट्रेशन के लिए जनाब अगर आपका एनटीएन नहीं बना होगा तो आपको नया एनटीएन जनरेट कर दिया जाएगा। तो ये सिर्फ एफबीआर के पर्पजेज के लिए है। जैसे हमने पहले डायरेक्टर की ऐड की, सीईओ डायरेक्टर एंड सब्सक्राइबर की, उसी तरह इस डायरेक्टर एंड सब्सक्राइबर की ऐड करेंगे जी। प्रॉपर्टी टाइप में रेजिडेंशियल आ जाएगी जी, प्रॉपर्टी फॉर्म में हाउस आ जाएगा आपका, और इधर पूरा एड्रेस लिख दें जी उसका। अच्छा जी, उसका सेल नंबर आ जाएगा जो आपका डायरेक्टर है जी, और इधर आपका सिम सर्विस प्रोवाइडर यानी कि कौन सा नेटवर्क है आपका, मोबलिंग मोबलिंक है जी, टेलीनॉर है, व्हाट्सएवर। तो ये मैंने टेलीनॉर सेलेक्ट कर लिया जी। उसके बाद वैलिडेट यूज़र इन्फॉर्मेशन करूंगा। अच्छा जी, वो कह रहा है जी information is valid, kindly proceed with add and notify. तो जी इसको मैं ऐड एंड नोटिफाई कर दूंगा जी। तो जी ये दोनों मेरे जो डायरेक्टर्स थे दोनों की इन्फॉर्मेशन ऐड हो चुकी है जी, ये आप देख भी सकते हैं। तो ये जो सेकंड वाला डायरेक्टर है, अब इसका हमने ये देखें जी सी एन आई सी नहीं ऐड किया हुआ। तो ये ये जो आपके पास आ रहा है जी, ये आपको डिस्क्रिपेंसीज बताएगा। तो मैं सिंपली इधर जाके सी एन आई सी ऐड कर दूंगा जी। तो ये जनाब दूसरा जो है, दूसरा आपका डायरेक्टर है उसका सी एन आई सी आ जाएगा जी। तो ये अपलोडेड है जी, ये सेकंड फाइल भी अपलोड होगी और जैसे अपलोड हो जाएगी डन का बटन आ जाएगा। अगर आप देखना चाहें आपने सही फाइल अपलोड किया तो ये आई पे क्लिक करेंगे आप तो ये एक नया पेज खुल जाएगा और उधर आपको जो आपने अटैचमेंट की है वो जनाब आपकी अपीयर हो रही होगी। तो ये आप ये देखिएगा जी, तो ये यहाँ से आपकी अटैचमेंट शो हो रही होगी, तो आप इसको देख सकते हैं जी। तो अगर दोबारा ऐड करनी है तो इस पर क्लिक करेंगे, ये डिलीट हो जाएगी, ठीक है। इस पर क्लिक करेंगे तो फिर दोबारा आपको ऑप्शन करने की, अटैच करने की ऑप्शन दे सकता है जी। तो डन पे क्लिक करूंगा जी और ये देखिए जी डिटेल ऑफ स्टेक होल्डर्स अब कंप्लीट हो चुकी है। दोनों देखें जी, सीईओ डायरेक्टर एंड सब्सक्राइबर और दूसरा डायरेक्टर एंड सब्सक्राइबर, इन दोनों की इन्फॉर्मेशन कंप्लीट हो चुकी है। लेकिन ये देखें जी company इन्फॉर्मेशन पे अभी टिक नहीं आ रहा मेरा जी। अच्छा जी, आप देख सकते हैं ये company इन्फॉर्मेशन कंप्लीट नहीं आ रहा, इसके ऊपर टिक नहीं आ रहा। तो हम इसके ऊपर वापस जाएंगे और देखेंगे जी क्या इन्फॉर्मेशन मिसिंग है। तो ये जी शेयर्स की फेस वैल्यू मिसिंग है। तो क्योंकि हमने ऑथराइज कैपिटल में शेयर की वैल्यू दस रुपये रखती रखी थी, ये देखिए, देखिएगा जी, तो हम इधर भी इसकी वैल्यू को दस रुपये कर देंगे जी। ये जो है बटन, इससे आप वैल्यू कर सकते हैं जी। तो पेड अप की भी दस और ऑथराइज की भी दस आ, आ जाएगी।
अब इसको मैं नेक्स्ट करूँगा तो ये मेरी इन्फॉर्मेशन कंप्लीट हो जाएगी जी। तो ये देखिएगा जी, ये सारी हमारी इन्फॉर्मेशन जो है ये कंप्लीट हो चुकी है जी। आर्टिकल्स पे आप जाएंगे तो ये उसने सिस्टम जनरेटेड आर्टिकल जनरेट किए हुए। आप अमेंड भी कर सकते हैं, लेकिन मैं आपको यही सजेस्ट करूँगा कि इसको नो पे ही रहने दें और इन्हीं से काम चलाएं। तो ये जनाब आपके सारे आर्टिकल जो हैं ये आ चुके हैं। गो थ्रू कर लीजिएगा, वैसे ज़रूरत नहीं है जी। तो ये देखें जी, उसने इन्फॉर्मेशन सारी उठा ली है जो प्रपोज सब्सक्राइबर थे। ये आपके मेमोरेंडम है जी। मेमोरेंडम आपको डिफाइन करेगा कि आप बिजनेस क्या करेंगे और आपका ऑथराइज कैपिटल। तो ये जनाब आपका ऑथराइज कैपिटल है वन हंड्रेड थाउजेंड रुपीज़, यानी कि एक लाख रुपया। अच्छा जी, सर्टिफाइड ट्रू कॉपी जो आप डॉक्यूमेंट सबमिट करेंगे वो उनकी आप ट्रू कॉपीज़ लेना चाहेंगे SECP के स्टैम्प के साथ, यानी कि certificate of incorporation, memorandum, articles अगर आप लेना चाहेंगे तो यस इसको टिक कर दें, अगर नहीं लेना चाहते तो रहने दें। अगर टिक करेंगे तो जनाब इसकी फ़ी बढ़ जाएगी, एटमोस्ट जो है ना आपका पाँच सौ रुपया बढ़ जाएगा। अच्छा जी, थर्ड पार्टी इन्फॉर्मेशन, ये इन्फॉर्मेशन ज़रूरी है company के, आप कह लें कि company ने जो एन टी एन लेना है ये उसके लिए ज़रूरी है। तो जनाब इधर company का जो एड्रेस है वो लिखते हैं जी। कुछ इन्फॉर्मेशन पहले से ऐड है, बाकी आप खुद ऐड कर दीजिएगा जी। अच्छा जी, उसके बाद वो कह रहा है कि जहाँ पे company का रजिस्टर्ड ऑफिस एड्रेस होगा वो company ऑन करती है कि नहीं, तो नहीं जनाब, company ऑन नहीं करती। उसके बाद वो पूछ रहा है कि जहाँ पे जो बिजनेस एड्रेस है उसमें आपकी परसेंटेज कितनी है, तो मैं आपको सजेस्ट करूँगा इधर वन परसेंट कर दें, वन लिख दें सिर्फ, क्योंकि ये कंपलसरी है ना। अच्छा जी, मैं आपको सजेस्ट करूँगा इसको वन कर दें, वन परसेंट ही काफ़ी है क्योंकि हमारा शेयर तो है नहीं, तो इसको वन परसेंट कर देंगे तो काम चल जाएगा। अच्छा जी, प्रिंसिपल एक्टिविटी, क्योंकि अगर मैं इधर चलूँ जी, इसको सेव कर लेते हैं जी। अगर मैं बिजनेस ऑब्जेक्ट्स पे चलूँ तो मेरा है इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी, तो जो मैं इधर सेलेक्ट करूँगा, इधर भी मैं अगर मैं आई लिखूँ तो ये आपको इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी पे ले जाएगा। तो यहाँ से आपने देख लेनी है जनाब कौन सी आप आपसे पर्टेन कर रही है, आपको इसका आइडिया हो जाएगा जी। और अगर इन डिटेल देखनी है तो इन डिटेल मैं आपको दिखाता हूँ जनाब, जाके रिव्यू एंड अप्लाई पिन पे जाके ये आ रहा होगा। लाइन ऑफ बिजनेस आप इधर से सेलेक्ट कर लेंगे जी, प्रिंसिपल एक्टिविटी जो है आपकी इंफॉर्मेशन एंड कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी। अच्छा जी, ये थर्ड पार्ट इंफॉर्मेशन कंप्लीट है जी। नेक्स्ट पे क्लिक करूंगा जी मैं। अच्छा जी, वो कह रहा है कि डेक्लरेंट प्रोफेशन स्लैश डेजिग्नेशन, मतलब कि कौन सा बंद, जो बंदा डिक्लेयर कर रहा है, जो बंदा ये डिक्लेरेशन फाइल कर रहा है, जो एप्लीकेशन फाइल कर रहा है, वो क्या है जी। तो जनाब a person named in the articles as director of the propose company. तो जनाब जो company का प्रपोज डायरेक्टर है वो एप्लीकेशन फाइल कर रहा है on behalf of company, on behalf of further directors. उसके बाद आपने यहाँ पे प्लस पे क्लिक करना है टू ऐड डेक्लेरेंट।
तो ये दो डेक्लरेंट आ रहे हैं। तो जिसका आपने एप्लीकेंट इंफॉर्मेशन में सी एन आई सी वगैरह ऐड किया होगा या जिसके जिस जिसके लीव से आप लॉगिन किए होंगे उसी को आपने डेक्लरेंट कर देना है जी। ऐड एंड नोटिफाई कर देंगे जी। ये देखें जी, application save declarant is added as company incorporation declarant. उसके बाद ये बता रहा है कि जो इन्फॉर्मेशन फाइल कर रहा हूँ वो ट्रू एंड फेयर है, to the best of my knowledge and belief as per Companies Act है जी। और उसके बाद आप नेक्स्ट पे क्लिक कर देंगे। तो जनाब ये सारे आपके प्रोसेसेस हो चुके हैं जी, ये आप देख सकते हैं सारे टिक हो चुके हैं। उसके बाद ये कह रहा है जी रिव्यू करें, तो ये आपने अपनी सारी एप्लीकेशन रिव्यू कर लेनी है जनाब, जो जो आपने ऐड किया हुआ है ट्रू एंड फेयर है, तो इसको काइंडली रिव्यू कर लीजिएगा एक दफ़ा। और ये आपके मेमोरेंडम आ गए, ये आर्टिकल्स आ गए। अच्छा जी, ये आपकी प्रिंसिपल लाइन ऑफ बिजनेस आ गई। उधर इन डिटेल में आपको नज़र नहीं आ रहा होगा, लेकिन ये आपकी प्रिंसिपल लाइन ऑफ बिजनेस पूरी आ रही है। तो जनाब इसको एक दफ़ा देख लीजिएगा जी। तो ये सारी इंफॉर्मेशन ट्रू एंड फेयर है जनाब as per my knowledge and belief. और उसके बाद आपने करना है जी I do hereby solemnly and sincerely declare that the information provided is true and fair. अभी सिंपली आप पिन अप्लाई करेंगे जी। तो सबसे पहले मैं अपने वाला पिन अप्लाई कर लेता हूँ जी। पिन अप्लाई करके आपने अप्लाई पिन पे क्लिक करना है। अच्छा जी, वो कह रहा है जी वैलिड पिन। अब एक बंदे का पिन रह गया जी। अभी मैं चलता हूँ जनाब दूसरा जो हमारा लॉगिन है जी, दूसरे पर्सन के लॉगिन पे चलते हैं जी और उनका देख लेते हैं जी कि देखें जी नीचे company आ रही होगी। बॉल पॉइंट पे आप क्लिक करेंगे और ये देखें जी साइज़ इनका भी उसी हिसाब से आ रहा है। तो आप जो है इसका साइज़ जो है रिड्यूस कर सकते हैं जी अपने हिसाब से, क्योंकि साइज़ जो है इनका पूरा नहीं आ रहा। ये आर्टिकल्स आ गए और ये मेमोरेंडम पूरी डिटेल उठा रहा है। और जी एक साइन मिसिंग है, सिर्फ इनका साइन मिसिंग है और इनका मैं पिन लगाऊंगा, डेक्लेरेशन एक्सेप्ट करूंगा, अप्लाई पिन कर दूंगा। तो जी ये मेरा सारा प्रोसेस जो है सबमिट हो चुका है। अभी अभी प्रोसेस जाएगा पे फी पे, तो सिंपली इधर आ जाते हैं जी। आ, ये सारा आपका प्रोसेस हो चुका है जी। तो जी मैं इस डायरेक्टर को एक दफ़ा साइन आउट करके दोबारा करता हूँ जी। अभी उसने नई डिटेल उठाई, तो एक दफ़ा साइन आउट करके दोबारा साइन इन होते हैं जी।
तो जी ये इसमें इशू आ रहा है जी, आपको बार बार शायद लॉग आउट करके लॉगिन करना पड़े दोबारा दोबारा, तभी जाके वो आपका आ, क्या कहते हैं कि अपडेट हो रहा हो। नीचे आ जाऊंगा जनाब, ये मेरी एप्लीकेशन है, साइज़ मैंने खुद ही छोटा किया हुआ है जी। पहले देख लें कि क्या बन रहा है जी यहाँ यहाँ तक का। अच्छा जी लें जी, सबमिट का आ गया, आपको बहुत बहुत मुबारक हो जी। लॉग आउट करने के बाद सबमिट करूँगा जी। मैं साइज़ भी इसका इन्हेंस कर देता हूँ अब। तो वो देखें जी सबमिट का बटन पूरा ही नहीं आ रहा। अगर मैं इसका साइज़ इन्हेंस करता हूँ तो सबमिट का बटन पूरा नहीं आ रहा। अच्छा जी, वो कह रहा है कि पे नाउ जी, सात दिनों के अंदर अंदर पे करनी है, लेकिन इससे बाहर नहीं जनाब। तो पे नाउ पे क्लिक करता हूँ। तो जनाब दो पेमेंट मेथड्स हैं। पहले तो आपका आपका आ रहा होता था इजी पैसा वगैरह भी, अभी सिर्फ वन लिंक और डेबिट क्रेडिट कार्ड का आ रहा है जी। सिंपली क्लिक करूँगा जी। अच्छा जी, ये सारे चार्जेस नादरा नादरा की भी वेरिफिकेशन हो रही है जी, ये आप देख सकते हैं जी। सिस्टम कितना फास्ट हो चुका है जी। प्रोसीड टू पे करेंगे, ये आपको पेमेंट पे ले जाएगा। इधर आप कार्ड का नंबर वगैरह ऐड करेंगे जी, कार्ड की एक्सपायरी ऐड करेंगे, कार्ड का सीवीडी होगा आपका वो ऐड करेंगे जी आप, और सिंपली पे पे क्लिक कर देंगे। तो आपको कोड्स आएंगे जनाब मोबाइल और ईमेल पे, वो डालेंगे तो आपके डेबिट कार्ड से ट्रांजैक्शन हो जाएगी। तो जी अभी देख लेते हैं जी क्या बता रहा है जी कि मेरी पेमेंट हो चुकी है कि नहीं। मेरे अकाउंट से तो पैसे निकल चुके हैं। अभी हम देख लेते हैं जी आपका ई फाइल क्या कहता है जी। फ़ी पेड सक्सेसफुली, और अभी हम देख लेते हैं जी ये अंडर रिव्यू आ रहा है जी स्टेटस इसका। सो ये था, और जैसे ये इनकॉर्पोरेट हो जाएगी आप सबको ईमेल आ जाएगी। लेकिन सबसे पहले आपने ये जो जूम वाला सीन है इसका आपने ख्याल रखना है, क्योंकि ये आधा जो है आपका सिस्टम खा जाता है। बाकी मैं अपना नंबर छोड़ दूंगा डिस्क्रिप्शन में, अगर किसी को इनकॉर्पोरेट करवानी हुई तो वो आ, कम कॉस्ट में मेरे से करवा सकता है जी, जो मेरे रेफरेंस से आएगा तो इंशाल्लाह आपको डिस्काउंट देंगे। So thank you so much, अल्लाह हाफिज़ जी।